आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये जो वीडियो है, इसका जो टाइटल है वो है पितृदोष भाग दो, Divya पितृ श्राद्ध भाग प्राप्ति के रूप। तो ये इसके, ये इसका जो चूँकि टाइटल है ये पितृदोष भाग दो, तो इसका पितृदोष भाग एक अवश्य देख लीजिएगा। यह है वीडियो नंबर 194, एक सौ चौरानवे। पितृदोष भाग एक में है कारण, लक्षण और उपाय। तो इसमें उसी के ये कंटिन्यूशन में मानिएगा, और उसमें जो मैंने बातें बताई थी उसी के बाद में ही कुछ और आपको यहाँ पे चर्चा करूँगा, क्योंकि जो, जो मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ उस चैनल में वो साधकों के लिए बना रहा हूँ और साधकों को दृष्टिकोण में, को दृष्टिकोण में रख के बना रहा हूँ कि साधकों को क्या आवश्यकताएं पड़ सकती हैं, कौन सी इन्फॉर्मेशन उनके लिए ज़रूरी होती है जो कि Sadhana करने से पहले और Sadhana के बाद में भी, Sadhana के बीच में भी, तो उस दृष्टिकोण से बना रहा हूँ। और दूसरा है कि इन्फॉर्मेशन ये जो कि एक टॉपिक है पितृदोष, इसके में कई सारे इसके आयाम हैं, इसके कई डायमेंशंस हैं, उसमें उस सब बातों को जानना ज़रूरी है, तब उनको सबको इंटीग्रेट करते हुए तब एक पूरी पिक्चर जो है वो सामने स्पष्ट होगी। अकेले केवल एक वीडियो देख के और ये पूरा निष्कर्ष निकालने का प्रयास नहीं करना है कि पितृदोष क्या होता है और उसके उपाय क्या होंगे, कारण क्या होंगे, लक्षण क्या होंगे, ये सब बातें समझ में नहीं आएगी, क्योंकि पितृदोष के बारे में बहुत सारे प्रकार की भ्रांतियाँ भी हैं और गलतफहमियाँ भी हैं लोगों को। एक तो ये समझें कि जो मैंने इसके जो भाग एक जो मैं बताया था पितृदोष भाग एक में, उसमें मैंने जो जिसको कहना चाहिए कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो कि सूक्ष्म जगत की होती है, वो उसमें मैंने नहीं बताई थी। अब मैं आपको सूक्ष्म जगत की पितरों की चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि क्या है कि जैसे समझना चाहिए कि हम किसी भी दोष को या किसी बात को समझ रहे हैं अगर, तो हमको उसके अपर एंड भी पता होना चाहिए और लोअर एंड भी पता होना चाहिए हमको। तो अब मैं आपको अपर मोस्ट एंड यानी कि इस समस्या का जो सबसे ऊंचाई पर का जो पॉइंट है उसको समझाने का यहाँ प्रयास कर रहा हूँ। अगर वो बात समझ में आ रही है तो फिर जो नीचे में हमको अपने जीवन में पितृदोष या अपने जो भी समाज में, देश में, घर में दिख रहे होंगे सारी चीज़ें, तो उसमें उनको हमको इंटीग्रेट करने में आसानी होगी।
तो जो भी इंफॉर्मेशन है उसको बैकवर्ड भी इंटीग्रेट करना है और फॉरवर्ड भी इंटीग्रेट करना है, तब पूरी पिक्चर सामने सामने स्पष्ट होगी। इस साधकों को इस बात का ध्यान रखना है। और जिस सीरीज़ में, ये सीरीज़ मैं प्लेलिस्ट में डाल भी दूंगा, ये पितृदोष के नाम से प्लेलिस्ट रहेगी और इस प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियोज़ हैं उन सबको देखना है। और कोशिश करके अगर भाग एक से शुरू करना है, भाग एक, भाग दो, भाग तीन, इस तरह के देखा जाए तो और अच्छा रहेगा। केवल सिंगल एक वीडियो देख के और ये नहीं सोच लेना है कि हमको सब बातें पता चल गई। तो अब ये जो इसका जो टाइटल मैंने बताया ये है दिव्य पितृ। तो पितृ लोग जो हो, पितृ जो है ये कौन होते हैं, कहाँ होते हैं? इनको दिव्य पितृ यानी जो पितरों के जो सब सबसे सर्वोच्च कहना चाहिए कैटेगरी हो गई, उसके बारे में पहले आपको यहाँ बता रहा हूँ। जो दिव्य पितर हैं ये <clears throat> स्वर्ग में जो है ये पितर होते हैं ये, और यानी इसको आप पितृलोक ही समझ लीजिए एक प्रकार का। और इसमें पितरों के जो सात गण होते हैं, उन सात में से तीन जो होते हैं वो मूर्ति रहित होते हैं और चार जो होते हैं मूर्तिमान होते हैं। मूर्तिमान मतलब उनकी जैसे लगेगा मूर्ति है, बाकी लोग मूर्ति रहित हैं। और जो मूर्ति रहित हैं वो वैराज के नाम से प्रसिद्ध हैं और उनकी इतनी ऊंची कैटेगरी होती है कि उनको देवतागण भी जो है उनकी पूजा करते हैं। इम्पोर्टेंट बात है ये। अब इसके बाद इनके जो वहाँ पे जो कई प्रकार के उनके मतलब लोक हो गए वहाँ पे, एक सिंगल लोक ना मान के उनको कई लोक मानना चाहिए जहाँ पे अलग अलग प्रकार के पितृ रहते हैं। वो पहला लेख लोक मानिए सोमपथ लोक। यहाँ पे जो ऋषि कश्यप हैं उनके पुत्र जो पुत्र हैं वो वो पितृगण जो है वो वहाँ पे निवास करते हैं। इनकी भी बहुत ऊंची कैटेगरी होती है और इनका सम्मान भी देवतागण लोग करते हैं। इनका जो पितृगण है इनका नाम है यज्वा। इनको अग्निशवात भी कहते हैं। और इनका ये जो है क्या करते हैं कि जो श्राद्ध में जो सामान्य रूप से मनुष्यों की बात बता रहा हूँ, जो श्राद्ध में पिंडदान इत्यादि वगैरह जो भी कुछ किया जाता है उसमें जो अन्न का जो भी या जो भी अर्पित करते हैं वहाँ पे श्राद्ध के समय में जो भी पदार्थ, वो पिता को और पिता के पिता यानी पितामह और पितामह के पिता यानी प्रपितामह के पास जो है पहुंचाने की व्यवस्था करते हैं सूक्ष्म रूप से। ये इनका कार्य है। जो ये यजुआ पितृगण है, ये सोमपथ लोक में जो रहते हैं। इसके बाद जो दूसरा एक लोक आएगा ये विभ्राज लोक है ये, और यहाँ पे बहिर्ष संज्ञक पितृगण जो है उनका नाम होता है, वो वहाँ पे निवास करते हैं।
ये यहाँ पे क्या है कि इनके लोक में एक एक वृक्ष है, इसको संकल्प वृक्ष कहते हैं। वो जो है संकल्पों को पूरा करता है। और ये साधक जो है, ये जो है, ये पितर जो है, सिर्फ सच्चे साधक होते हैं, जो साधना करते हैं मनुष्यों में, तो सच्चे साधक की बात बता रहा हूँ, उनको ये प्रोटेक्शन देते हैं। तो ये भी एक है, मैं साधकों के सामने एक बात स्पष्ट होनी चाहिए कि जो सही साधना कर रहे हैं उनको पितृ लोग भी प्रोटेक्शन देते हैं। ये जो पितृ जो वहाँ पर रहते हैं विभ्राज लोक में रहते हैं, वो लोग करते हैं। और फिर इसके बाद एक अगला लोक है मार्तंड मंडल लोक। यहाँ पे जो है जो पितृ हैं उनका नाम है मारीची गर्भ पितृगण। ये उनका स्थान है रहने का। ये अंगिरा ऋषि के पुत्र हैं। इनको हविष्यमान भी कहते हैं और ये राजाओं के पितृ हैं। ये जो मतलब कि जो शासक वर्ग है, जो शासक वर्ग में उन, उनके ये पितर हैं और ये लोग जो हैं स्वर्ग और मोक्ष भी प्रदान करते हैं। इसके बाद अगला लोक है काम दुग लोक। यहाँ पे सुस्वद पितृगण जो है उनका ये निवास है। सुस्वद उनका नाम है। ये इच्छा अनुसार जो भोग देते हैं। इनको आज्यप भी कहते हैं। इस लोक में जो भी पहुंचता है उसको अपने हजारों जन्मों के संबंधियों को ज्ञान हो जाता है। यानी हजारों जन्मों में कौन कौन उसके घर में माता पिता भाई बहन और जो भी संबंधी कुटुंब वाले रिश्तेदार, ये सारे लोग कौन कौन रहे हर हजारों जन्मों में, उन सब का ज्ञान उसको वहाँ पे हो जाता है। इसके बाद जो है अगला लोक है सुमानस लोक। यहाँ पे जो पितर रहते हैं उनका नाम है सोमप। ये लोग जो हैं सोमप जो हैं, ये लोग योगी हैं और इनका आशीर्वाद जो मिलता है तो उस व्यक्ति को योग का ज्ञान होता है। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। और इन पितरों की जो कन्या है उसको नर्मदा नदी कहते हैं, इसलिए नर्मदा नदी में नहाने का बहुत भारी महत्व है। आगे मैं किसी वीडियो में बताऊंगा ये, जब मैं पितृ तीर्थ के बारे में जानकारी आप लोगों को दूंगा तो आपको भी बताऊंगा इस बारे में। और तो ये बात मैंने आपको बताई, दिव्य पिता देखिए कहाँ रहते हैं, उनके कौन कौन से लोक होते हैं, ये अगर हमको जानकारी, मैंने आपको टॉप मोस्ट एंड की आपकी जानकारी दी पितरों के बारे में, ये दिव्य पितर, दिव्य जो पितर है उनके बारे में जानकारी दी। अब हम लोअर एंड में क्या कर रहे हैं, लोएस्ट एंड में श्राद्ध वगैरह कर रहे हैं अपना। उसमें क्या होगा कि जो भी श्राद्ध हम इत्यादि करेंगे तो क्यों करते हैं, पहले तो ये जान लें उसको। तो श्राद्ध का महत्व समझना कि एक कुछ पॉइंट्स आपके सामने रख रहा हूँ।
श्राद्ध जो भी होता है, श्राद्ध में जो भी पूजन इत्यादि किया जाएगा और उसके बाद जो दान इत्यादि किया जाएगा, वो हमेशा इन पितरों को संतुष्ट करता है। आप संतुष्ट होकर वो क्या करते हैं, जो आरोग्य देते हैं, पुष्टि देते हैं, संतान देते हैं, स्वर्ग प्रदान करते हैं। और पितरों को क्यों पितरों की जो है ये संतुष्टि आवश्यक है, क्योंकि ये देवताओं से पहले इनको संतुष्ट करने से क्या होता है, इससे क्योंकि पितृगण जो है ये हमारे अपने लोग, मतलब हमारे ही पितर हैं, तो हमसे रिलेटेड हैं ये, तो क्या होगा, बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और हमारी मदद करते हैं। मदद में मैंने आपको देखी कई सारे अभी लोगों के बारे में जानकारी दी कि जैसे सुमानस लोक में जो है वो सोमप पितर जो है वो योग का ज्ञान दे देते हैं। तो इस प्रकार से जो है बहुत सारे तरीके के अपने जो है वंशजों की सहायता करते हैं। जो पितर हैं ये पर्वों के देवता हैं, और जो श्राद्ध कर्म होता है उसको उसका अंतिम फल माना जाता है कि ब्रह्म की प्राप्ति। अब जब सोमप पितरों की बात मैंने बताई, जो सुमानस लोग में रहते हैं उनकी कृपा मिलेगी तो ब्रह्म की ज्ञान की प्राप्ति भी होती है। और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट बात है कि श्राद्ध कर्म करने से जो प्रेतत्व होते हैं, जो कहीं प्रेत बन गए हो इत्यादि अपने वंश में, कुल में, उनका भी, उनको भी छुटकारा मिलता है। हालांकि ये बात आप वीडियो नंबर वन मेरा देखिएगा, जो पितृदोष भाग एक है 194, उसमें मैंने एक बात बताई है कि इतना आसानी से श्राद्ध की जो है फल को जो है जो असुर होते हैं वो जाने नहीं देते हैं और, और उसको जो है उसके पुण्यों को चोरी करते हैं और साथ में जो है जो श्राद्ध करने वाले लोग होते हैं उनको बहुत परेशान करते हैं और उनको नष्ट करने का भी प्रयत्न करते हैं। उसके उपाय इत्यादि भी मैंने उसमें बताए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है 194। तो उस क्लॉज को ध्यान में रखते हुए मेरी बात समझिएगा, क्योंकि इतना सिंपल नहीं है कि ये कोई श्राद्ध कर्म बस हो गया और सब कुछ सब समाप्ति हो गई। तो मैंने उसमें बताया हुआ पितृदोष स्वयं भी जनरेट करते हैं व्यक्ति और किस प्रकार से वंश अपनी संतानों को भी ट्रांसफ़र कर देते हैं, खुद ही व्यक्ति अपने आप को करता है। वो सब बातें मैंने उसमें बताई हैं, तो देखिएगा इस ये श्राद्ध के महत्व के जो मैंने अभी पॉइंट बताया उसी के ये बैकग्राउंड के रूप में मैंने आपको ये यहाँ पे टिप्पणी करी। श्राद्ध के लिए जो निर्मल स्थान है, कौन कौन से पवित्र स्थान माने जाते हैं, तो जो यदि हवन के द्वारा भी जो है पितरों को आहुतियाँ पहुंचाई जाती हैं, लेकिन वो जो होते हैं भवन बहुत ही जो अग्निहोत्री ब्राह्मण हो या सोमपाई ब्राह्मण कहते हैं, उसके द्वारा होना चाहिए। मतलब ये कि <clears throat> ये जो जो कोई व्यक्ति अगर अग्निहोत्र अग्निहोत्र करता हो तो वो कर सकता है। यानी कोई साधक यदि अग्निहोत्र अपने घर में कर रहा हो तो तो कर सकता है, उसको किसी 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 और व्यक्ति की सहायता लेने की आवश्यकता भी नहीं है उसको, स्वयं में भी कर लेगा वो। तो इसीलिए जो मैंने अग्नि के, अग्नि साधना के बारे में जो मेरे मेरे वीडियो है, वीडियो नंबर सेवेंटी फाइव है, देखिएगा संपूर्ण वैदिक अग्नि साधना और अग्नि देवता और सोम देवता के बारे में जो मैंने जानकारियाँ दी हैं उनको देखिएगा। वीडियो नंबर वन नाइन्टी टू है, है अग्नि सोम सूर्य वाला, उसको देखिएगा, उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। और पितृदोष भाग एक देखिएगा, उसमें भी चीज़ें बताई हैं। तो हवन के द्वारा होता है श्राद्ध, उन पितरों का आहुतियाँ के द्वारा उनको चीज़ें पहुँचाई जा सकती हैं। शिव स्थान में श्राद्ध करना चाहिए, जल में हो सकता है। ये ये सारी बातें इम्पोर्टेंट हैं। और पितृकार्य के लिए जो दिशा होती है वो दक्षिण उत्तम मानी गई है और उत्तम समय जो माना गया वो दोपहर के बाद का माना गया है। अब इसमें एक पॉइंट और आपको मैं बहुत बताऊंगा जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और लोगों को बहुत कम इस चीज़ की जानकारी रहती है कि ये श्राद्ध अगर हो रहा है तो ये किस प्रकार से कहाँ कहाँ कैसे कैसे कहाँ कहाँ मतलब पहुँचेगा भी कि नहीं पितरों पे, और पितर हैं कौन, कहाँ किस तरह से हो। कोई कहता है कि पहुँचता ही नहीं है, कोई कहता है कि उनका जन्म हो गया तो मिलेगा कैसे उनको। तो मैं उसके बारे में कुछ आपको जानकारियाँ यहाँ दे रहा हूँ कि श्राद्ध का अन्न और भाग पितरों को कैसे प्राप्त होता है। तो मैंने अभी जो बताया कि जो दिव्य पितर होते हैं, ये इनका कार्य होता है कि वो जो श्राद्ध का अन्न भाग जो है अन्य पितरों तक पहुँचाएं। यानी देखिए कैटेगरी हुई दिव्य पितर की हुई, फिर उसके बाद आप लोएस्ट लेवल पे आएंगे कि जो कि ऐसे जो है जिनकी मृत्यु हो गई हो परिवार में और वो जो है अपने बुरे कर्मों की वजह से वो प्रेत प्रेत योनि में चले गए हों और वो प्रेत योनि में रहते हुए और हमारे ही घर के अंदर में ही रह रहे हों और अपने ही वंशजों को परेशान कर रहे हों। इसके लिए भी मैंने जो वीडियो पितृदोष वाले में भाग एक में बताया है कि उनको फिर किस तरीके से उनको उनको उनसे जो है निराकरण किया जाता है, या वीडियो नंबर 160 भाग एक भाग भाग 160 ए 160 बी इन दो में मैंने बताया हुआ है। तो वो लोएस्ट कैटेगरी के पितर हो गए जो जो प्रेत बन चुके हैं और हमारी फैमिली में ही हमारे घर में ही रह रहे हैं और सबको परेशान करते हैं। एक तो वो बात हो गई। अब उनके ऊपर भी बहुत सारे ऐसे होंगे, यानी कि उस स्थिति से लेके और दिव्य पितर के बीच में बहुत सारी कैटेगरीज होंगी। तो उन कैटेगरीज के बारे में बता रहा हूँ। जो यज्वा पितृगण है, ये मैंने बताया, जो कि सोमपत लोक में रहते हैं, वो पिता और पिता के पिता यानी पितामह और प्रपितामह के पास में श्राद्ध का भाग पहुंचा देते हैं।
दिव्य पितागण केवल यहीं तक नहीं पहुंचाते हैं, केवल तीन पीढ़ी तक नहीं हुआ। जो भी श्राद्ध किया जाता है उसका जो भी भाग होता है वो उन सबके पास भी पहुंचा देते हैं जो कहीं और भी जन्म ले चुके होते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। जो और कहीं जन्म ले लिया, जैसे यदि मान लीजिए कि माता पिता हो किसी के और उन बहुत अच्छे काम अपने जीवन में करे हो, शुभ कर्म बहुत सारे करे हो, और उनको उनके कर्मों की वजह से भगवान ने उनको दिव्य योनि प्राप्त प्रदान कर दी, यानी कि वो किसी देवता के लोक में पहुंच गए, इस तरह से समझे, तो उनको जो है उनके वंशज जो भी पितृ वो श्राद्ध करेंगे तो वो श्राद्ध भाग उनको अमृत के रूप में प्राप्त होता है। यानी दिव्य योनि प्राप्त जो भी पितर हैं उनको जो श्राद्ध का भाग है वो अमृत के रूप में मिलता है। और जो लोग ऐसे दैत्य योनि में पैदा हो गए हों उनको भोग के रूप में मिलता है, यानी कुछ उनको खाना पीना वहाँ पर ठीक मिल जाएगा। सर्प योनि में पैदा हो गए हों तो उनको वायु के रूप में मिलता है कि उनको जो स्वच्छ वायु कहना चाहिए उनको प्राप्त होगी। पशु योनि में हो तो उनको तृण के रूप में मिलता है। तृण मतलब जो घास होती है, हरी घास मिल गई, मान लीजिए कोई हिरन बन गया, कोई बकरी हो गया, कोई बकरा बन गया, या और कोई जानवर हो गया जो कि पशु योनि में है, और उसको जो उसको कहना तृण के रूप में मिलेगा, यानी अच्छा खाना उसको वहाँ पे भी घास इत्यादि मिलेगी उसको। मनुष्य योनि में हो तो उसको अन्न और जल, अच्छा अन्न और जल उसको मिल जाएगा। ये कितनी देखिए एक बहुत ही गहरी बात है। ये बातें मैं आपको शास्त्रों से बता रहा हूँ। पहली बात तो आपको बता दूँ, ये प्रमाणिक बातें हैं और उन शास्त्रों में से ही सारी चीज़ें आपको निकाल रहा हूँ। अब शास्त्रों पर भी कोई डिबेट करने लगे तो फिर उसको वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं है, साधना करने की तो बात ही छोड़ दे। वो स्वर्ग नरक और नहीं है, भगवान नहीं है, आत्मा नहीं, परमात्मा नहीं, इस तरीके की डिबेट साधक लोग तो करते नहीं है। वो डिबेट में रहेंगे तो द्वंद्व में रहेंगे तो द्वंद्वातीत की स्थिति में जाएंगे भी नहीं। वो जिनको डिबेट करनी है और शास्त्र बाकी इन सबों को नहीं मानना हो या उनको स्वर्ग नरक या इस तरीके की बातों को नहीं समझना हो तो वो जीवन भर डिबेट करने जो भी करते रहते हैं, उसके बाद में समझ में सबको आता है ये, लेकिन किसी को इस जीवन में आ जाता है, किसी को मरने के बाद आता है। मरने के बाद तो एक मिनट नहीं लगेगा कि स्वर्ग नरक क्या होते हैं, पितर क्या होते हैं, वो सब समझ में आ जाता है वहाँ पे, लेकिन तब तक तो पूरा जीवन व्यर्थ बीत चुका होता है केवल केवल डिबेट में, द्वंद्व में, बहसबाजी में, बस कि ये नहीं होता वो नहीं होता, वो सारा जीवन व्यर्थ हो गया। और उसके बाद कौन सा जन्म मिलेगा वो अगला जन्म तय हो जाएगा उसके हिसाब से। तो मृत्यु एक ऐसी चीज़ है कि जिसके बाद के जो रहस्य हैं जिनको समझ में जीवन में आ गए वो तो थोड़ा ज्ञान प्राप्त करके Sadhana के क्षेत्र में आगे चले जाएंगे, नहीं तो बाकी लोग तो फिर मृत्यु हो जाने के बाद में उनको ज्ञान मिलने लग जाता है कि क्या होता है ये। जिनको पुनर्जन्म विश्वास नहीं है उनको भी वो मृत्यु के बाद में समझ में आ जाता है कि मृत्यु के बाद होता क्या है, पुनर्जन्म होगा कि नहीं होगा। तो वो चर्चा मैं और आगे नहीं बढ़ा रहा हूँ। तो मतलब ये कहना चाहिए इतना ये दिव्य आपको जो है ज्ञान जो कि शास्त्रों में दिया हुआ है और इस तरीके से बारीक से बारीक आपको अंडर करेंट्स बताई जा रही हैं, इनको प्रत्येक साधक को समझना चाहिए। ये बात बताने का मेरा यह है कि ये वीडियो नंबर जो कि मैंने पितृदोष भाग दो बताया है, इसी की कंटिन्यूशन में मैं आगे की और कुछ आपको चर्चाएं करूँगा। तो ये बैकग्राउंड के रूप में रहेगा ये। अब इतनी बात अगर समझ में आ गई है ना, तो फिर समझ लीजिए पितृदोष निवारण के जो भी मैं उपाय आगे भी बताऊंगा आगे, वो धीमे धीमे आप उसको जब इंटीग्रेट करेंगे नॉलेज को, तो आपको लगेगा हाँ इससे हम सॉल्व कर लेंगे। और देखिएगा कि उसके बाद जब पूरी जानकारी मिल जाती है तो उसके बाद जो है इन सारे समस्याओं को सॉल्व करना आसान भी हो जाता है। ये ध्यान रखना है कि जो मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि पितृदोष व्यक्ति स्वयं अपने जीवन में जीते जागते क्रिएट करता है अपने वंशजों के लिए खराब कर्म करके। फिर जब वो मर जाता है फिर वो प्रेत योनि में जाता है और उसके बाद फिर उसके पितृ वो अपने परिवार वालों को परेशान करता है और उसके जो है वंशजों को अपने परेशान करता है वो। तो दो डबल साइडेड देखना है उसको, केवल सिंगुलरली ये नहीं देखना है कि बस हमको विधि पता चल जाए क्योंकि हम न माता का पिता का कोई हमने ध्यान रखा नहीं, कोई इज्जत करी नहीं किसी की, और उसके बाद जब वो मर गए और वो मान लीजिए कि अच्छी होने में नहीं गए, परेशानी आ रही घर में, तब उसके लिए जो है भागे भागे फिर रहे हैं कि हमको कोई पितृदोष, हमको उपाय बता दो, लक्षण बता दो, और उसके लिए हज़ारों लाखों रुपए खर्च हो रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ कौन कौन से आश्रम और कौन कौन से सरकार दरबार धाम जा रहे हैं वहाँ पे। तो ये सब बातों को, ये गलतियाँ नहीं हो, मैं इसलिए बता रहा हूँ ये सब बातें समझ में आ जाए और ये हो जाए कि अब मैं कोई गलती नहीं करूँगा, कोई सत्य सदाचार के मार्ग पर रहूँगा और तब मैं ये श्राद्ध कर्म करूँगा और अच्छे ये पितृदोष निवारण की विधियाँ इत्यादि करूँगा तो हमको सफलता मिलेगी। तो इस वीडियो में जो मैंने दिव्य पितरों के बारे में जानकारियाँ दी, आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।